बॉलिवुड के माचो मेन सनी देओल जिनोंने हाल ही में गदर टू से धमाकेदार तमबेक किया था अविवादों के घेरे में सनी देओल पर ग्रूफा धड़ी और जाज साजी के गमफीर आरूप लगे हैं और ये आरूप लगाए हैं प्रोडियूसर सौरफ गुपता ने तो क्या है पुरा मामला चलिए फटाफट आपको बता दिते हैं सौरफ गुपता का कहना है कि उन्होंने 2016 में सनी देओल को अपनी फिल्म के लिए साइन किया था समझोते की मुताबिक सनी को एक करोड रुपे एडवांस मिलने थे लेकिन उन्होंने धाई करोड रुपे ले लिए सौरफ का आरूप है कि सनी ने कॉंट्रेक्ट में छीर चाड़ कर अपनी फीस और प्रॉफिट शेरिंग का अमाउंट बढ़ा लिया सौरफ गुपता ने हिंदुस्तान टाइमस से बाचीत के दोरान बताया कि सनी देवल ने उनकी फिल्म की बजाए पोस्टर बॉइस की शूटिंग शुरू कर दी और उनसे और पैसे मांगती रही इस तरह उन्होंने सनी को 2.55 करोड रुपे दी दी सौरफ ने यह विदावा किया कि 2013 में सनी ने उनकी कम्पनी के साथ परजी समझोदा किया था जिसमें फीस 4 करोड से बढ़ा कर आठ करोड कर दी हो थी इस मामले में डारेक्टर सुनील दर्शन ने भी सौरफ गुपता का समठन किया है सुनील दर्शन का कहना है कि सनी देवल ने उनकी फिल्म अजय के उबर सीज डिस्ट्रिवूशन राइट्स खरीदी थे और अब तक पूरा पुपतान नहीं किया इस पूरे मामले पर सनी देवल या उनकी टीम की तरफ से अभी तक कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है सनी देवल ने हाल ही में गदर टू से धमाफितार वाकसी की थी और अब बे जल्द ही बॉर्डर टू और लाहोर 1947 जैसी फिल्मों में नज़राएंगे देखना दिल्चस्प होगा इन आरोपों का उनकी करियर पर क्या असर पड़ता है फिर में दुनिया की और भी ताज़ा खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ धन्यवाद